असलाम वालेकुम वीवर्स मैं हुजलेखा फिरोज और आप देख रहे हैं टेस्टी वोक सबसे पहले चानल को सब्सक्राइब कर लो लाइक शेर कर लो बैल आइकन प्रेस कर लो आज की हमारी रेसिपी है मेथी गोश चलिए स्टार्ट करते हैं फूकर रखा है मैंने उसमें थोड़ा ओल दाला है अब प्याज एट कर रही हूं मैं तीन एक स्लाइस के आवा अब ये कुछ होल स्पाइसे से तीन तेस पत्ता दो इलाइची दो दाल चीनी तीन चार काली मीरी फिर इसको सौटे कर लेना है अब इसमें मतन एट करेंगे हम मैंने या एक किलो हड़ी के स एक दम कॉला गोश है अब इसको थोड़ा भूनने के बाद हम इसमें अधरक लस्टन हरी मिर्ची का पेस्ट एट करेंगे तू टेबल स्पून पिर इसे अच्छे से भून लेंगे पिर इसमें मसाले अभी एट करेंगे सबसे पहले हल्दी या पर वन टेबल स्पून हल्दी एट कर रही हूं मैं फिर धन्या पाउडर एट करना है वन एरा हाफ टेबल स्पून फिर गरम मसाला पाउडर है वन टी स्पून जादा नहीं एट करना है क्योंकि होल स्पाइस भी है फिर ब्लैक पेपर पाउडर है यह हमें एक ती स्पून एट करना है और अब सॉल्ट एट करेंगे वन टेबल स्पून अब इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और भून लेंगे बटन को मसाले में अच्छे से कोट कर लेना है हमें और अच्छे से बुनना है इसको ओइल एक दम कम यूज़ किया है। क्योंकि मटन अपना ओयल भी छोड़ेगा फिर थोड़ा पानी आट करना है हमें यहां पर एक ग्लास पानी में आट किया है ज्यादा नहीं आट करना है अब लेट से इसको में कवर कर लूगी और मटन गलने तक 6-8 सीटी 20 मिनिट मीडियम टू लो फ्लेम पर इसे पका लूग इसे एसे भी रोटी के साथ सर्फ कर सकते हैं बहुत टेस्टी लगता है अब हमें भाजी की तैयारी करनी है एक कड़ाई लिया है मिने उसमें 2 टेबल स्पून ओल दाला है फिर उसमें प्यास एट करनी है 3-4 मीडियम साइज की स्लाइस की वी प्यास थोड़ी जादा एट क करेंगे तेल बहुत कम यूज़ करना है कि मटन में भी है अब 3-4 हरी मिर्ची स्प्रिट करके मैंने दाल दी है अब इसमें हल्दी पाउडर एट करेंगे एक दम छोटा सा हाफ टी स्पून और इसको सौटे करके फिर हम हमारी भाजी मेरे मेथी पहले से धो के वाश करके अच्छे से स्ट्रें करके रखा वाता वो मैंने एट कर लिया यह एक गुंडी है अब उसमें गोश एट कर लेंगे और अच्छे से हमें मिक्स करना है भाजी और गोश के मसाले को भाजी को थोड़ा पका लेना है इसको लेट से कवर नहीं करना है वरना भाजी का जो कलर है वो खराब हो जाता है एकदम ब्लैक हो जाता है कभी भी भाजी बनाए तो लेट कवर ना करें ओपिन में ही उसको अब इसमें कोरियंडर एट कर रही हूं मैं इछे से मिक्स कर लेना है यह मैं ड्राय रख रही हूं अगर आपको थोड़ा सा ग्रेवी जैसा चाहिए तो आप इसमें थोड़ा सा पानी स्टेच पर एट कर सकते हैं और फिर सिमर करके उसको सफ कर यह मुझे एकदम सुखा चाहिए इसके मैंने पानी नहीं एट किया है अब हमारा मतन गोश मित्थी गोश रेडी है सर्फ करने के लिए अब इसे हम सर्विंग प्लेट पर निकाल लेंगे इसे रोटी दाल राइस किसी के भी साथ आप सर्फ कर सकते हैं इसमें थोड़ा कोरियंडर और निम्बू मैं एट करूँगी और बस रेडी है यह प्ले जाए यह